आज आग ताप रही थी मन बदल गया किया जाए रोज दाल सब्जी रोज दाल सब्जी मन किया सब की घर पे फरमाई साई कि आज चोखा खाने का मन है तो मैंने चोखा की तयारी शुरू कर दी भाई जोरो जोरो के साथ तो इसमें एक बैंगन बड़िया आग में आग जलाई खुब अच्छी सी आग देखके लालच आ रहा था तो मैंने सोचा इसी में बैंगन दबाती हूँ और जो है टमाटर इसी में बड़िया दबा के और एक आलू जितने आपके यहां फैली मेंबर्स हों इतने आप लोग ले लीजिएगा तो मैंने तीन आलू दो टमाटर और यह दो बैंगन बड़िया अच्छे से दबा दिये और देखिए यह बड़िया अच्छे से उलट पलट के पकाएंगे बड़िया आग में वाव क्या ठंडी है मास्त आईए आप लोग आग ताप यहां के मेरे घर भाई सभी लोग मेरे प्यारे प्यारे फ्रेंड्स और रेस्पी की तयारी कर चल रही थी जोरो से देखिए ये बड़िया अच्छे से जो है भून गए है मेरे क्या दोस्तों टमाटर और बैंगन और आलू आलू अभी नहीं हुए हैं थोड़े थोड़े से पके नहीं है सही से लेकिन सभी चीजों को अच्छे से उलल पलटके पकाएंगे देखिए ज अपनी प्यारी सी फैमडी के साथ देखिए मेरे बैंगन भून के रेडी हैं है ना दोस्तों थ्री बैंगन मेरे भून गए हैं अच्छे से बड़िया अच्छे से पक भी गए हैं दबा दबा के आप लोगों को दिखा रहे हूं देखिए कितने अच्छे से और आलू भी प तो लेंगे थोड़ी सी धनिया और दो गाजर अब एक लेंगे अच्छे से एक नाइफ लेंगे इसकी मदद से छील लेंगे इसके उपर का फार जो पार्ट होता है उसे निकाल देंगे और दोनों तरफ का पार्ट निकाल देंगे और अच्छे से छील लेंगे बहुत वीडियों बनाने में बहुत मेहनत लगती है इतनी ठंडी में देखिए आप लोग यह मेरी गाजर है भाई कायरेट कायरेट मिन्स गाजर है ना दोस्तों अब इसको छील लेंगे एक नाइफ की मदद से बहुत अच्छे से यह चील के रेडी है मेरी देखिए है ना दोस्तों बहुत अच्छे से छीलेंगे और यह मेरी धनिया है इसे कट कर लेंगे बहुत अच्छे से बढ़िया छोटे छोटे तुकड़ों में धनिया के बिना तो सारी चीज अधूरी है ना दोस्तों और देखिए यह हरी मिर्च है और च्वाप की हुई मेरी प्याज है और अद्रक है अद्रक भी जरूर आप लोग एड करिएगा चोखे में ना जो चोखा बना रहे हों बहुत टेस्टी बहुत हेलदी बनेगा सारी चीजें मैंने अच्छे सी च्वाब कर ली है ना दूस्तु आप लोगों से छोटी सी रिकॉस्ट है भाई आप लोग मेरी प् से सब Animal करोई करेंगे सम इसी प्रोसेस छोटे छोटे पीसस में कट कर लेंगे देखिए ऐसा ऐसे बहुत अच्छे से आप लोग और भी सबजीया आड कर सकते हैं जैसे शुकंदर है या फिर पातगो भी है या फिर गो भी है जो आपको सब्जी अच्छी लगती हो या इपल है या फिर बनाना है कुछ भी आप लोग इसमें आईट कर सकते हैं चोखे में जो आपको पसंदोios आईट कर लीजेगा वरना skip कर दीजिए मुझे तो भाई इतनी चीज़े add करनी है मैंने add कर लिया अब चलते हैं अगली प्रोसेस आप लोग देखिए आप लोग मेरे साथ वीडियों में बने रहीएगा प्लीज इसकी मत कीजिएगा मेरे चोखे की रेश्पी देख लीजिए सीख लीजिए अब देखिए मेरे बैंगन और टमाटर और आलू अच्छे से भून के रेडी हैं है ना दोश्तो अब इसको एक बड़ी हाँ अच्छे से मैंने कप्रे में इसको फोस्ट दिया है या फिर पलीथीन में अब अच्छे स साफ हो गए हैं एक टमाटर लेंगे और शील लेंगे इसके उपर का जो छिलका है भाग उसे निकाल देंगे ऐसे बहुत आसानी से ये छील भी जाते हैं कोई जंजट नहीं है और कम समय में बड़ी हाँ अच्छे से चोखा बनके रेडी हो जाता है सब्दी दाल तो रोज हैं आज कुछ नया चखाई ये चटपटा सा मेरे घर पे सभी की फरमाईस थी आज चोखा बनाया जाए तो मैंने चोखा रेडी कर दिया इस थंडी में बनाया कुछ जा नहीं रहा भाई आलस लग रहा है लग रहा है कि बड़ी हाथ तापते रहें आग में हाथ सेखते रह जाएंगे अब भाई इसे पानी में नहीं दूलेंगे वरना इसका बड़ा सोंधापन हट जाता है ना चला जाता है तो ऐसे ही बड़ी हा रख लेंगे पौंच-पौंच के अच्छे से एक बार और पौंच लेंगे अच्छे से मलमल के कपड़े में एक बैंगन लेंगे उसके छील का जो है उपर का उसे निकाल देंगे देखिए ये सारी चीजे छील गई है मैंने एक बाउल्स में उसको बड़ी हा जो मिक्सिंग बाउल होता उसमें एड़ कर लेंगे सारी चीजे एक साथ है ना दोश्तो कमाल की रेस भी भाई चोखा तो बहुत मस्त लगता है टेश्टी हेल्दी जो बाला हुआ होता है उसमें वह सोद नहीं होता है ना गाउं का गाउं की तरीके से बनाएंगे बढ़िहा इंडियन चोखा है ना दोस्तों इसी में आट करेंगे कोरिंडर पॉडर धनिया पॉडर स्वात के नुसार नमक आट करें कम ज्यादा आप लोग अपने तरीके से कर सकते हैं इसी में आट करेंगे थोड़ी सी भाई क्या दोस्तों आप लोग गेस करिए हल्दी पॉडर नहीं नहीं दोस्तों इसमें आट करेंगे सबजी मसाला जो हता है बढ़िहा इससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आएगा अब इसको बाड़िहा अच्छे से अपने हैंड से मिक्स करेंगे जो आप लोग पटेटो मैसर होता है ना मैसर उससे भी मैस कर सकते हैं बट मैं हाथ से करूंगी मुझे बहुत अच्छा लगता है ऐसे देखिए भाई कितना अच्छा लग रहा है ना अच्छा लग रहा है ना दोश्तो इसी बात पर आप लोग मेरे वीडियो को अगर मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं या मेरे चैनल पर आये हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बड़िया अच्छे से मिक्स कर लिए हैं आप लोग देखे कितने अच्छे से अब इसी में एड़ करेंगे थोड़ा सा और प्याच और धनिया और हरी मिर्च थोड़ी बच गई थी ना उपर से गानिस कर देंगे इसकी भी ऐसे अब इसमें एड़ करेंगे थोड़ी सी और इसको चटपटा तीखा करने के लिए बड़िया इसी में थोड़ा सा एड़ करेंगे आलू है ना दोस्तों आलू के बिना तो चोखा बेकार है ना तो इसके उपर को भाग जो निकाल देंगे छिलका निकाल लेंगे निकालने से पहले इसे पोछेंगे एक पन्नी में या फिर एक रूमाल में अब इसको अच्छे से बढ़िहा इसका छिलका निकाल देंगे देखें कितना जल गया है ना दोस्तों आप लोग ऐसे मत जलाईए बढ़िया अच्छी से आग में भूनियेगा तो बहुत अच्छे से भून जाते हैं ऐसे थोड़ा सा ही आट करेंगे आलू आप इसे मिक्स कर लेंगे बहुत अच्छे से है ना दोस्तो इस्पून की मदद से बड़िया अब इसमें आइट करेंगे क्या दोस्तो आहा मेरा चोखा बनके रेडी है आप लोग आईए जल्दी से खा जाईए मेरे घर पे भाई गाओं में जब गाओं में मैं थी ना तो बहुत चोखा खाती थी मुझे बहुत अच्छा लगता है चोखे की रेश्पी मैंने सोचा आप लोगे के साथ भी चोखे की रेश्पी सेर कर देती हूं क्योंकि रोज-रोज आग कान जलाए भाई इसही में आईट करेंगे सारे देखें कितने मस्त लगते हैं अब रोटी के साथ परठे के साथ पूड़ी के साथ दाल चावल के साथ किसी के साथ भी खा सकते हैं या फिर बेशन की रोटी से साथ बेशन की रोटी के साथ इंज्वाइब कीजिए प्यारी सी फैमडी के साथ है ना दोस्तो कमाल की रिस् और इसे चटपटा करने के लिए क्या असोक मसाला या फिर छोले मसाले तो सभी के किचन में मिल जाता है आसानी से इसी में आइट करेंगे थोड़ा सा बड़ी हाच चांट मसाला इसे भी बहुत अच्छे भी आइट कर देंगे थोड़ा सा इसी में एक और बात है मैं सारी चीजे एक में मिक्स कर लिए हैं दोस्तो जिसे जीरा पोडर भूना हुआ जीरा और काली मिल्ज और चांट मसाला अब इसी में आइट करेंगे थोड़ा सा भाई सर्सों का तेल सुद्ध आप सुद्ध तेल की रेश्पी मैंने सुद्ध तेल क जो है वीडियो मैंने डाल दी है आप लोग यूटूब पे जाके देख लेना है ना दोस्तो जो काट होती है उससे तेल निकाली हूँ आप लोग देख लेजिएगा आप लोगों को पसंद आए तो लाइक कर दीजिए मेरे वीडियो को है ना दोस्तो आईए आप लोग इंज्वाइ कीजिए प्यार ऐसा मेरे चोख्या प्यारा सा चोख्या आज खरपे बनाई हूँ पूड़ी भी और रोटी भी दो रोटी जो होती है बेशन की है ना दोस्तो अब आप लोगों को नहीं दिखा रहे हूँ सिर्फ चोखे की रेश्पी लेके आई हूँ इतना सारा इसका देखे ये छिलका निकल गया है ना दोस्तो अगर ये भी होता तो और थोड़ा ज्यादा हो जाता चोखा ना हाँ दोस्तो जी हाँ बहुत मस्त रेश्पी बनी है मुझे तो लालच आ रहा चोखा देखके अब सभी के पसंद का चोखा बनगया है सभी की फर्माईस्ती मेरे खरपे की चोखा आज बनाया जाए भाई तो मैंने चोखा बनाके रेडी कर दिया है अब पूरी के साथ पड़ेठे के साथ खाएंगे बड़िया मस्त आप लोग भी अपने घर पे बनाईए और प्यारी सी फै अगली रेस भी आप लोग को जो चाहिए मुझे कॉमेंट करके जरूर बताईएगा मैं फुल कोशिस करूंगी देने की आप लोग मेरी प्यारी प्यारी सी फैमली हो ना हमेशा की तरह सिर्फ तीन चीज लाइक, सेयर एंड सस्क्राइब थैंक्स पार वाचिंग